देखिए इस टॉपिक का पहले मतलब तो हेडिंग इतनी लंबी सी है, पहले समझ लीजिएगा। Transformation equation for a rotating frame of reference rotating about origin. इसके पहले वाले टॉपिक में क्या हो रहा था कि दो फ्रेम ऑफ रेफरेंस थे, एक था एस और एक था एस डैश। इसके पहले वाला पढ़ लीजिएगा तब समझ में आएगा। और उसमें एस फिक्स था और एक्स रोटेट हो रहा था। तो कैसे रोटेट हो रहा, हो रहा था? किसी एक एक्सिस के अलांग, ठीक है। मतलब इस प्रकार से फ्रेम ऑफ रेफरेंस था, एक ही एक्स एक्सिस थी, एक वाई एक्सिस थी और एक जेड एक्सिस थी, ठीक है। तो एक बार इसको फिक्स किया था, ये ऐसे रोटेट कर रहे थे, इसको फिक्स करके ऐसे रोटेट कर रहे थे, इसको फिक्स करके ऐसे रोटेट कर रहे थे। अभी क्या हो रहा है, पूरा रोटेट होगा, ठीक है। ओरिजिन के अलांग रोटेट करना है ना, तो उस पूरे को रोटेट करेंगे। अब जरा इसका एग्जाम्पल समझिएगा। इडली बनाने का एक वो होती है ना पॉट, जिसमें बनता है, किसमें बनता है, तो ऐसे ऐसे प्लेटें होती हैं, ऐसे डबल डेकर टाइप की, उसके ऊपर इडली रखी जाती है और उसको ऐसे बर्तन रखते हैं ना, तो उसमें एक प्लेट नीचे होती है, एक प्लेट ऊपर ऐसे होती है ना प्लेटें, और ऐसे एक रॉड होती है उस पर फिक्स रहती है। तो वही दो प्लेटें ले लीजिए, नीचे वाली प्लेट को फिक्स कर दीजिए और ऊपर वाली को रोटेट कर दीजिए, ठीक है। और कोई बॉडी दोनों प्लेटों के बीच में कहीं रख दीजिए, ठीक है। तो पहला वाला फिक्स है, दूसरी वाली प्लेट घूम रही है, ये रोटेटिंग फ्रेम हुआ जा करके, ठीक है। अब रोटेटिंग फ्रेम में <clears throat> ये कहने की ज़रूरत नहीं है उसमें Acceleration होगा, उसमें होगा ही Acceleration, ठीक है। ज़रा समझिएगा, हमने कहा कि सपोज करिएगा ये एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस है एस, ये है एस फ्रेम ऑफ रेफरेंस, इसका कोऑर्डिनेट है एक्स वाई जेड और ये है उसकी ओरिजिन। और दूसरा फ्रेम ऑफ रेफरेंस है एस डैश, ओरिजिन दोनों की सेम है और दोनों के एक्सिस भी कॉमन है, उन्हें इसी के ऊपर लेटा हुआ है, ठीक है। अब दूसरा फ्रेम घूमना शुरू कर रहा है, अब दूसरा फ्रेम घूमेगा तो ये एक्सिस भी घूम जाएगी, जितने एंगल से ये घूमेगी उतने एंगल से ये घूमेगी, उतने ही एंगल से ये घूमेगी, नहीं घूमेगी। तो ये बन जाएगी एक्स डैश, ये बन जाएगी वाई डैश, ये बन जाएगी जेड डैश। और इस फ्रेम का नाम हमने क्या दे दिया, एस डैश। जहाँ भी डैश लगाएंगे वो सेकंड वाला है और जहाँ विदाउट डैश है वो पहले वाला है, पहले वाला फिक्स है, ठीक है। अब अगर हम मान लें कि सेकंड वाले की Velocity ओमेगा है, तो आफ्टर टाइम टी कितने एंगल से घूम गया होगा, ये ओमेगा टी एंगल से ये घूम गया होगा, ओमेगा टी से ये घूम गया होगा और ओमेगा टी से भी घूम गया होगा, ठीक है। और एक पॉइंट पी है, इसका कोऑर्डिनेट पहले फ्रेम ऑफ रेफरेंस की रेस्पेक्ट में क्या है, एक्स वाई जेड, और दूसरे फ्रेम ऑफ रेफरेंस की रेस्पेक्ट में क्या है, X dash Y dash Z dash. और ये है इसका पोजीशन वेक्टर, आर पहले फ्रेम से और आर डैश दूसरे फ्रेम से, दोनों इक्वल हैं, दूरी सेम रहेगी ना भाई। ओरिजिन तो फिक्स है, ये दूरी तो ओरिजिन से लेते हो ना, तो आप कितनों घुमाओ ओरिजिन से तो उतनी दूर रहोगे, ठीक है। तो ये कहानी पहले थोड़ी लिख लीजिए, लिखिए, let S and S dash Let S and S dash, अच्छा चूंकि हमको पोजीशन वेक्टर भी चाहिए तो हमको वेक्टर चाहिए। सुनिए ध्यान से, एक्स एक्सिस के अलांग, वाई एक्सिस के अलांग और जेड एक्सिस के अलांग यूनिट वेक्टर क्या होता है? आई जे के पढ़ा है ना, unit vector, orthogonal unit vector. तो सोच रहे हो हाँ, हाँ बोले कि ना बोले, ये आई कैप और जे कैप और के कैप और x x x dash axis का, अब तो आई चेंज हो गया ना, अब आई है एक वेक्टर, आई है वेक्टर, इसको कहते हैं आर्थोगोनल यूनिट वेक्टर। आर्थोगोनल इसलिए कहते हैं क्योंकि आई, जे और के आपस में परपेंडिकुलर होते हैं, इसलिए इनका नाम दिया गया है आर्थोगोनल यूनिट वेक्टर। अब आई है यूनिट वेक्टर और यूनिट वेक्टर क्या होता है नहीं मालूम, एक ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड वन होगा। तो जब वो आई एक्स डैश की डायरेक्शन में जाएगा तो उसका मैग्नीट्यूड तो वन ही रहेगा, लेकिन डायरेक्शन चेंज हो गई ना, नहीं समझे भाई। आई यूनिट वेक्टर है, इसका मैग्नीट्यूड वन है, ठीक है। तो अब आई को घुमा दोगी, डायरेक्शन चेंज हो गई ना, तो आई का मैग्नीट्यूड तो उतना ही रहेगा, लेकिन डायरेक्शन चेंज हो गई तो नाम चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर हम मानेंगे आई कैप डैश और यहाँ पर मानेंगे जे कैप डैश और यहाँ पर मानेंगे के कैप डैश, यानी ये चेंज हो रहा है डायरेक्शन की वजह से, मैग्नीट्यूड वही है, ठीक है। तो कहानी लिखिए, let S and S dash be two frames. यहाँ इसलिए नहीं लिख रहे हैं क्योंकि तो लिखना पड़ेगा हमको, राइटिंग मेरी वैसे भी माशाल्लाह है। S and S dash be two frames of reference. S dash is rotating, S dash is rotating with angular velocity omega, with angular velocity omega with respect to S, with respect to S, and its axis of rotation is passing through O. Its axis of rotation is passing through O. <clears throat> ठीक है, I cap, J cap and K cap, I J cap बोलेंगे, कैप अपने आप लगा लीजिएगा, ठीक है। I cap, J cap and K cap are the unit vectors, are the unit vectors along x, y and z axis, along x, y and z axis, and I dash, j dash and k dash are along x dash, y dash and z axis, are along x dash, y dash and z dash axis. <clears throat> I J K are fix, but I dash K dash and J dash and K dash are changing their direction. I J K are fix, but I dash J dash and K dash are changing their direction. Paragraph change करके लिखिए, let P be a point, P be a point having coordinate x y z with respect to S, having coordinate x y z with respect to S and <clears throat> x dash y dash z dash with respect to S dash, S dash y dash z dash with respect to S dash. तो डायग्राम के बारे में समझ में आ गया पूरा, ठीक है। अभी हमने जो लिखाया वो था फॉर दिस डायग्राम, ठीक है। अब पहले हम बात करेंगे ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ पोजीशन वेक्टर। सावधान, पहले तो हम ट्रांसफॉर्म करेंगे कि पहले फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से इस पॉइंट का पोजीशन वेक्टर क्या है और दूसरे फ्रेम के रेस्पेक्ट में क्या है, दोनों को ट्रांसफॉर्म करेंगे। ट्रांसफॉर्म का मतलब होता है एक की वैल्यू दूसरे के टर्म में निकालेंगे कि कैसे चेंज हो रही नहीं हो रही है। तो पहला टॉपिक इसमें होगा transformation of, transformation of that position vector, position vector. यही टॉपिक लंबा है, उसके बाद लंबे लंबे टॉपिक बहुत सारे कम है इसमें, लेकिन हाँ ठीक ठाक B.Sc. है तो होगा ही होगा। अब देखो ध्यान से, अगर मैं कहूँ आर क्या है, अगर इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट एक्स वाई जेड है और इसका पोजीशन वेक्टर निकालना हो तो कैसे निकालेंगे आप? आपको याद हो तो आपको बताया गया था कि अगर आपको ओपी निकालना है तो position vector of P minus position vector of O होता है, और ओ का कोऑर्डिनेट तो जीरो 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 है, तो आएगा X I minus zero I plus Y J minus zero J, तो इसको केवल क्या लिखेंगे, X I cap plus Y J plus Z K. ध्यान से लिखिए क्योंकि कैप भी लगाना है और डैश भी लगाना है यहाँ पर। ये पहला इक्वेशन हो गया। और जब हम दूसरे के लिखेंगे आर डैश तो आएगा आई डैश एक्स डैश, ठीक है। अब आई पहले लिखो, बाद में उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब एक तरीके लिखा तो एक तरीके लिख दो, उससे कोई फर्क पड़ता नहीं है। X dash I dash plus Y dash J dash plus Z dash K dash, equation number two हो गया। अब देखिए क्या दोनों फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से ओपी की दूरी चेंज हो रही है?
हो रही है? नहीं हो रही भाई, ठीक है। अब जरा समझने की कोशिश करिएगा। आपको अभी हम एग्जाम्पल ले रहे थे, वो उसको क्या कहते हैं बर्तन को, क्या बोला, इडली बनाने वाली वो जो है ना, उसमें एक प्लेट ऐसे है मान लिया और एक प्लेट ऐसे है, ऐसे तो होती है, और बीच में आपने कोई पॉइंट लिया, तो अगर इसको ऐसे घुमाते रहोगे तो ओरिजिन से दूरी थोड़ी चेंज हो जाएगी आप, अगर इसको घुमा रहे हो आप, क्योंकि ये वाली पॉइंट तो फिक्स है ना इसका, तो यानी कुल मिलाकर के हियर आर और आर डैश क्या हो जाएंगे, दोनों इक्वल हो जाएंगे, R is equal to R dash, यानी ये हो गया ट्रांसफॉर्मेशन कि दोनों की वैल्यू सेम होगी, ठीक है। पहुंचिए यहाँ तक। अब देखिए, अब करिए transformation_of_velocity का पहले मतलब समझ लीजिएगा। आप दूसरे फ्रेम में बैठे हुए हैं, दूसरे फ्रेम, दूसरा फ्रेम घूम रहा है, अब पहला फ्रेम फिक्स है, दूसरे फ्रेम को क्या लगता है पहला फ्रेम घूम रहा है। भाई अगर आप अर्थ में बैठे हुए हैं तो अर्थ आपके रेस्पेक्ट में स्टेशनरी है ना, कि कोई बाहर से हमको देख रहा है तो, तो उसको उसके रेस्पेक्ट में हम घूम रहे हैं, जबकि हम फिक्स हैं अर्थ के रेस्पेक्ट में। तो दूसरा फ्रेम भी घूम रहा है, पहला फ्रेम भी घूम रहा है, एक तरीके देखा जाए एक दूसरे के रिलेटिव में घूम रहे हैं, तो दोनों की Velocity में क्या रिलेशन ये निकालना है, ठीक है। तो अब करें क्या, दूसरे फ्रेम के लिए हमको ये वाली चाहिए इक्वेशन और पहले वाली फ्रेम के लिए ये वाली इक्वेशन चाहिए, तो हम दोनों इक्वेशन टू को डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, क्योंकि Velocity निकालने के लिए क्या करना पड़ता है, D R by D T. तो differentiating equation two, differentiating equation two with respect to T, जरा समझने की कोशिश करिए। अब चूंकि अगर हम डिफ्रेंशिएट करेंगे यहाँ एक दिक्कत आएगी कि यहाँ भी आर डैश यहाँ भी एक्स डैश, यानी यहाँ पर पहला फ्रेम तो कहीं दिखाई नहीं, दिखाई नहीं पड़ रहा है, पहले फ्रेम के लिए आर चाहिए, तो आर और आर डैश की वैल्यू क्या है, इक्वल है ना, तो हम इसको चाहे तो क्या लिख सकते हैं, D R by D T लिख सकते हैं, क्योंकि आर और आर डैश क्यों लिखना है भाई, हमको पहले फ्रेम की Velocity भी चाहिए, और अगर इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसमें सब दूसरे दूसरा मिलेगा ना, तो हमने इसको आर मान करके डिफ्रेंशिएट कर दिया। अब यहां पर क्या करें, यहां पर ये वैल्यू चेंज हो रही कि फिक्स है, यहां एक्स भी चेंज हो रहा है और I डैश भी चेंज हो रहा है, एक्स की लोकेशन भी चेंज हो रही है और I डैश भी चेंज हो रहा है। आई यहां पर आई नहीं चेंज हो रहा है, यहां पर जो यूनिट वेक्टर फिक्स है लेकिन दूसरा चेंज हो रहा है, ठीक है। तो यहां पर प्रोडक्ट रूल लगेगा, क्या लगेगा देखिए, I dash D X dash by D T plus X dash I dash है D I dash by D T, ये लगा दिया product rule, plus J dash D Y dash by, अभी डायग्राम समझ में आ गया ना, डायग्राम बना लिया, डायग्राम का कोई फिलहाल रोल है नहीं, अगर होगा तो हम बात करेंगे, ठीक है, इसको रब किए दे रहे हैं।
J dash d y dash by d t plus y dash d z dash by d t plus k dash d z dash by d t plus that, uh, uh, z dash d k dash by d t. ठीक है, अब ऐसा करते हैं कि जो I dash जे डैश और के डैश वाले एक ब्रैकेट में कर देते हैं। ठीक है, तो ये हम लिखेंगे I dash d x dash by d t plus J dash, ये डैश है, d y dash by d t plus k dash d z dash by d t. ये जो के डैश बोल रहा हूँ ये कैप तो लगते ही लगता है उसमें है, ठीक है, और प्लस आई वाले जहाँ डिफ्रेंशिएट किया है तो x dash d I dash by d t plus y dash d I dash d J dash by d t plus Z dash d k dash by d t. अब ज़रा देखिए ध्यान से, ये क्या है, ये I dash d I dash by d t और ये क्या है, ये मालूम ये क्या है एक्चुअली, ये इसका डिफ्रेंशिएशन नहीं दिख रहा है। ये अगर एक्स वाई जेड जरा समझिएगा, दूसरी तरीके से समझिएगा, ये Velocity है along X axis of frame S dash. भाई अगर एक्स को डिफ्रेंशिएट करते हो टी के रेस्पेक्ट में तो Velocity मिलती है ना अलोंग एक्स एक्सिस, ये Velocity अलोंग वाई एक्सिस, ये Velocity अलोंग जेड एक्सिस, और जब तीनों को वेक्टर फॉर्म लिखेंगे तो क्या इसको आप नहीं कहेंगे कि ये we dash S है, एस डैश दूसरी फ्रेम ऑफ रेफरेंस की Velocity है। लिखने का तरीका कुछ भी आप लिख सकते हैं, इसको लिखने के तरीकों को आप चेंज कर सकते हैं, कहीं we dash S लिखा होगा, कहीं कुछ लिखा होगा, तो इसको ऐसे अभी ना लिखिए, इसको आप लिख दीजिएगा D R dash, D R dash by D T. लिख सकते हैं आप। सेकेंड फ्रेम ऑफ रेफरेंस की Velocity है इतनी, और प्लस भाई अगर इसको दूसरी तरीके से समझिएगा, अगर किसी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर आर डैश है और उस पॉइंट की Velocity निकाली तो आप क्या करेंगे, आर डैश को टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे। हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं। अब आप कहेंगे साहब ये तो इसको अगर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो पूरी ए वैल्यू आनी चाहिए ना, हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं। अगर उस पॉइंट की location x dash y dash z dash है तो अगर उसकी Velocity निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, आप Velocity निकालेंगे v x plus v y plus v z vector के फॉर्म में, ठीक है। और इसका तो जब इसको आप Velocity निकालना होगा तो d x by d t Velocity होती है ना, तो ये Velocity हो गई d r dash by d t plus ये लिखा रहने दो x dash d I dash by d t plus y dash d J dash by d t plus Z dash d k dash by d t. पहुंचिए यहाँ तक। इसको एक क्वेश्चन नंबर फिलहाल कौन सा डालोगे, थ्री, थ्री डाल दीजिए।
अब जहां जरा यहां एक लफड़ा देखिए, ये Velocity सेकेंड फ्रेम की है और ये Velocity पहले फ्रेम की है। ये लफड़ा कहां से आ गया, अब इसको हम कैसे सॉल्व करें? तो इस लफड़े को सॉल्व करने के लिए कुछ दिमाग लगाना पड़ेगा, जरा सावधान, इसको रब कर दें ऊपर, ये क्वेश्चन याद रखिएगा वन टू। अब चूंकि दूसरा फ्रेम ओरिजिन के रेस्पेक्ट में ओमेगा एंगुलर Velocity से घूम रहा है, तो एक फार्मूला आप जानते हैं, we know that, we know that angular velocity और लीनियर Velocity में एक रिलेशन होता है, v is equal to r omega. तो हम जानते हैं v is equal to, जिसको कि कहा जाता है d r by d t, vector के फॉर्म में इसको क्या लिखा जाता है, आर क्रॉस ओमेगा या ओमेगा क्रॉस आर। ये ओमेगा क्रॉस आर होता है, ओमेगा क्रॉस आर होता है। जरा देखिए इसी कंसेप्ट को यहां यूज करने जा रहे हैं। ओमेगा क्रॉस आर बोला, देखो जरा, जब आप d r by d t लिख रहे हो तो ये ओमेगा क्रॉस आर कर दिया, ठीक है। अच्छा ओमेगा तो सबके लिए सेम है ना, क्या coordinate x dash y dash z dash के लिए अलग अलग है? पिछले वाले में अलग अलग था, पिछले वाले में एक्स डैश घूम रहा था, वाई डैश घूम रहा था, जेड कांस्टेंट था, लेकिन यहाँ तीनों ऐसे मतलब ओमेगा से रोटेट कर रहे होंगे ना। तो अगर यहाँ पर इस चीज़ को इस्तेमाल करें हम, सो अगर मैं d I dash by d t में इसको इस्तेमाल करूं तो आप साफ साफ देख रहे हैं ओमेगा के साथ क्रॉस किसका हुआ है, आर का, और यहाँ पर आर की जगह क्या आया है, I dash, तो यानी कि इसको लिख सकते हैं ओमेगा क्रॉस I dash लिख सकते हैं, और d j dash by d t को क्या लिख सकते हैं, ओमेगा क्रॉस जे डैश लिख सकते हैं, और d k dash by d t को क्या लिख सकते हैं, ओमेगा क्रॉस के डैश लिख सकते हैं। इससे हमने कंपेयर कर दिया, ठीक है। तो ये वैल्यू उठा के क्वेश्चन नंबर थ्री में यहाँ रख दें, तो putting this value in equation number three, ये लाइन हो गई ना, पुटिंग दिस वैल्यू, पुटिंग वैसे वर्ड रॉन्ग होता है लेकिन अब मैथ Physics में चलता है, बस सब्सटीट्यूटिंग होता है। अब सब्सटीट्यूट, सब्सटीट्यूटिंग की स्पेलिंग बड़ी लंबी होती है, तो कौन इतनी लंबी स्पेलिंग पढ़े। आजकल हम लोग व्हाट्सएप के ज़माने में तो शॉर्टकट बोलते हैं ना, कहें पिक भेजो, एक ने पिक भेजो, हमका पिक मतलब पिक, पिक्चर को पिक कहते हैं, मैं तो सेंट हो गई, सेंट मतलब सेंटिमेंटल, अरे दादा दादा। और कुछ दिन बाद ऐसा ना हो कि व्हाट्सअप लैंग्वेज को ऑथेंटिक लैंग्वेज मान ली जाए, इंग्लिश में लिखते हैं लोग d r dash by d t, ज़रा सावधान, प्लस इसको क्या लिखेंगे, एक्स पहले से लिखा है ना, तो आएगा x omega cross I dash plus, गलत तो नहीं है, एक्स डैश है, y dash omega cross j dash plus k dash omega cross j dash.
क्या लिख रहा हूँ, के डैश। पहुंचिए यहाँ तक, ये कुछ गलत लिख गया, यहाँ जेड डैश है, बहुत सारे डैश है ना, नोट करिए यहाँ। अब देखिए इसमें समय ओमेगा आ रहा है ना, तो ऐसा करते हैं कि D R by D T is equal to D R dash by D T plus omega common ले लेते हैं, क्रॉस ये क्या आएगा X dash I dash plus Y dash J dash plus Z dash K dash. ये आर डैश है और आर डैश इसके इक्वल आर के है, तो इसको आर लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा आपका D R by D T is equal to,
are dash लेकिन डैश तो लगा नहीं है।
हम्म, कहाँ नहीं डैश लगा, अरे वो तो यहाँ तो लगा हुआ है ना, वो बहुत सारे डैश होने की वजह से गड़बड़ है। तो इसको हम आर लिख सकते हैं, क्यों, क्योंकि आर डैश की वैल्यू किसके इक्वल है, आर के इक्वल है। तो ये आपका, ये क्या है, ये velocity of first second, first frame है, ये Velocity ऑफ सेकंड फ्रेम है। तो इसको लिख सकते हैं वी एस, इसको लिखते हैं वी एस डैश और प्लस ओमेगा क्रॉस आर। ये आपका Velocity का ट्रांसफॉर्मेशन हो गया, ठीक है, नोट करिए। अच्छा ध्यान रखिएगा इस इक्वेशन का, इसमें से जो इक्वेशन लिख रहे हैं ना हम, इस इक्वेशन का अभी हम इस्तेमाल करेंगे आगे, ये वाली इक्वेशन चलेगी, तो इस इक्वेशन को ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि अभी रब हो जाएगी ना, नोट करिए। तो अगर इस इक्वेशन में थोड़ा सा, वैसे तो यही इक्वेशन हो गया करके, अगर हम यहाँ लिख दें वी एस डैश यानी velocity of second frame is equal to, अब चाहो यहाँ भी एस डैश लगा दो, उससे कोई दिक्कत नहीं, डैश का मतलब सेकेंड फ्रेम, तो is equal to V S minus omega cross R, तो ये Velocity का ट्रांसफॉर्मेशन हो गया, ठीक है। क्या मतलब हुआ जाकर के, इसको पहले समझने की कोशिश नहीं, हाँ बात वही है, सेकेंड फ्रेम की Velocity फर्स्ट फ्रेम के रेस्पेक्ट में कितनी है, तो ये Velocity होगी, ठीक है। मतलब क्या हुआ जाकर के, आप सेकेंड फ्रेम में घूम रहे हैं, आप सेकेंड सॉरी आप फर्स्ट फ्रेम में बैठे हुए हैं और सेकेंड फ्रेम घूम रहा है, तो आपको क्या लगे, ऐसे देखते हैं कि कहाँ जा रही है राधा, यहाँ बैठी ना, यहाँ चली गई, यहाँ चली गई, आप घूम रहे हो ना, घूम रहा सेकेंड फ्रेम, लेकिन अगर आपको लोकेशन उसकी देखनी है तो आप क्या लगेगा कि आप उसको क्या लगेगा, आप घूम रहे हो, ठीक है, किस Velocity से घूम रहे हैं, वी एस Velocity से, तो ये ओमेगा क्रॉस आर उसमें एक्स्ट्रा आता है, ये प्रूफ होके आ गया। अब हम बात करने जा रहे हैं transformation_of_acceleration की, ठीक है। देखिए अब ये तो हमको मालूम है कि अगर हम पोजीशन वेक्टर को डिफ्रेंशिएट करते हैं तो Velocity मिलती है और Velocity को डिफ्रेंशिएट करते हैं तो Acceleration मिलता है, ठीक है। लेकिन अब ये डिफ्रेंशिएशन टेक्निकल पड़ जाएगा, तो एक क्वेश्चन लिखते हैं। देखिए बाई इक्वेशन 4, इक्वेशन फोर क्या है आपके पास? इसको भी एक इक्वेशन इसके जो बाद में नहीं निकाला आपने वी एस डैश वाला, उसको भी कोई मान लीजिएगा। मतलब जो वी एस डैश अभी आपने निकाला है ना, V S dash is equal to V S minus omega cross R माना है ना, इसको आप इक्वेशन नंबर फाइव मान लीजिएगा। ज़रूरत पड़ेगी नहीं, लेकिन कहीं अगर कंपेयर करना पड़ेगा तो हम करेंगे। देखिए ध्यान से, इक्वेशन फोर क्या कह रहा है, D R by D T is equal to D R dash by D T plus omega cross R. इसको ऑपरेटर फॉर्म में लिखने जा रहे हैं, writing in the operator form. क्या होता है ऑपरेटर फॉर्म? देखिए, जैसे कहीं पर आपका लिखा हो D Y by D X plus D d Y dash, या sorry D Y by D X plus Y is equal to A square Y, ऐसा कुछ लिखा हो मान लिया। इसको कैसे समझाया जाए ऑपरेटर फॉर्म में, समझिएगा। जैसे D D Y by D X आप लिखते हैं तो डी बाई डी एक्स क्या होता है? ये ऑपरेटर होता है। ये क्या होता है? ऑपरेटर होता है। ऑपरेटर काम क्या करता है भाई? जैसे जनरेटर चलाएगा तो जनरेटर ऑपरेटर, कंप्यूटर चलाएगा तो कंप्यूटर ऑपरेटर, ठीक है। तो ये डी बाई डी एक्स क्या कर रहा है? ये वाई को डिफ्रेंशिएट कर रहा है, तो इसको डिफरेंशियल ऑपरेटर कहते हैं। तो यहाँ d by d t R dash को डिफ्रेंशिएट कर रहा है, तो डी बाई डी टी एक डिफरेंशियल ऑपरेटर है, डी बाई डी टी एक डिफरेंशियल ऑपरेटर है। तो सब में देखिए ये आर था ना, आर डैश है, तो इसको ऑपरेटर फॉर्म में लिखा जाए, कैसे लिखा जाए देखिए ध्यान से। इसको थोड़ा सा चेंज करिए, टेक्निकल थोड़ा सा लैंग्वेज है इसकी। देखिए इसको लिखेंगे कैसे, D R by D T, थोड़ा सा अपनी सहूलियत के लिए कर रहे हैं। ऑफ एस है ना, ये Velocity ऑफ फ्रेम एस है, ये किसकी Velocity है? तो अब, अब प्रॉब्लम ये ऑपरेटर फॉर्म में करने के लिए ये चीज़ सेम होनी चाहिए, यानी यहाँ भी आर होना चाहिए, यहाँ भी आर होना चाहिए और यहाँ भी आर होना चाहिए। तो अगर मैं D R by D T ही लिख दूँ इसको और इसको एस डैश लिख दूँ, कोई दिक्कत? क्योंकि आर और आर डैश की वैल्यू कैसी है, सेम है, और plus omega cross R. Writing in the form of operator, writing in the form of operator, form of operator, operator के फॉर्म में लिखते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसका आर गायब कर देंगे, तो ये हो जाएगा d by d t of S is equal to d by d t of S dash plus omega cross, ये यहाँ पर खाली हो जाएगा। इसको कहते हैं ऑपरेटर के फॉर्म में लिखना। मतलब अब जो भी वैल्यू जो यहाँ लिखेंगे वही यहाँ लिख देंगे, जो यहाँ लिखेंगे जो वही यहाँ लिखेंगे वही यहाँ लिख देंगे, ठीक है। उस सब का कोई भी फंक्शन होगा उसको ये डिफ्रेंशिएट कर देगा जाकर के, ठीक है। लिखिए यहाँ पर यहाँ चूंकि आपने अपने पर्पस के लिए आर डैश को आर लिखा है, इसलिए यहाँ लिख दो as R dash equal to R, ये लिखना पड़ेगा आपको। ये अपना पर्पस सॉल्व करने के लिए आपने किया है। अब इसका ऑपरेटर नोट करिए। अच्छा, अब यहाँ पर कौन सा ऑपरेटर लगाया जाए, तो आप कहेंगे कुछ सिंपल सी बात है, बुक में देख लो, जो ऑपरेटर लगाया वो लगा दो। हम किसका कर रहे हैं ट्रांसफॉर्मेशन, तो एक्सेलरेशन है, तो किसको डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्सेलरेशन हो जाएगा, Velocity को, तो यहाँ वी एस पे लगा दीजिए। लेकिन दिक्कत है कि ऑपरेटर सेम होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। तो आप लिखेंगे applying this operator, applying operator, इसका नाम दे दो कुछ, अ, six on V S, V S पर इसको अप्लाई कर देते हैं, सेम लिखना पड़ेगा ना। और वी एस किसकी Velocity है, फ्रेम ऑफ रेफरेंस एस की, तो ये क्या हो जाएगा d by d t of V S, किस फ्रेम के लिए, एस फ्रेम के लिए, is equal to d by D T of V S किस फ्रेम के लिए, एस डैश फ्रेम के लिए, plus omega cross V S. अब एक लफड़ा, लफड़ा ये है कि भैया ये तो एस डैश फ्रेम की बात कर रहे हो और Velocity किसकी ले रहे हो, एस फ्रेम की, तो इसको चेंज करो। तो अब आप जानते हैं कि वी एस बराबर क्या होता है, V dash S plus omega cross R होता है, यही होता है ना, तो रख दो उठा करके। भाई ये तो फ्रेम एस के लिए है, लेकिन ये फ्रेम एस डैश के लिए इधर सब लिखा है ना, तो d by D T of V S for frame S is equal to D by D T, इसको क्या लिखते हैं, V dash S plus omega cross R, यही था ना, ये लिख दिया उठा करके, आर आर डैश सेम है ना, ये आर लिखेंगे, और plus D by D T, ये क्या लिख रहा हूँ, ओमेगा क्रॉस, इसको लिखेंगे V dash S plus omega cross R, ठीक है। अब इसको डिफ्रेंशिएट किया जाए तो इसको करेंगे अंदर जाएगा तो आएगा d by D T of V S dash plus ये आ जाएगा d by D T of omega cross R plus omega dash, ये क्या कर रहा हूँ, omega cross V dash S और plus omega cross omega cross R. तो लिखने का थोड़ा सा टेक्नोलॉजी है, ये थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा आपको।
ये किस फ्रेम के लिए हो रहा था? ये फ्रेम एस डैश के लिए था, तो यहाँ पे बाहर भी फ्रेम एस डैश लिख दीजिएगा। तो ये हो जाएगा d by d t of V S dash for frame S dash plus cross product का डिफ्रेंसिएशन कैसे करते हैं आप, d omega by d t cross R plus omega cross d R by d T. तो ये लिखेंगे d omega by d t cross R plus omega cross d R by d T plus, इसको लिखा दो omega cross V dash S plus omega cross omega cross R. ये ओमेगा जरा सीधा बनाइएगा, पहुंचिए यहाँ पर, उसको ऊपर रब करेंगे। इसको भी एस डैश के लिए आप निकाल रहे हैं, ध्यान रखिए सब कुछ यहाँ एस डैश के लिए है, ये भी आपका एस डैश के लिए है, ये भी आपका, मतलब इधर जो भी निकल रहा है वो एस डैश के लिए है, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ एस डैश लिखा था ना। अब देखिए ध्यान से, ये तो हो गया आपका डी बाई डी टी। अच्छा एक मिनट, ये क्या है, D by D T of V S है क्या, Acceleration है ना, किसका Acceleration है, पहले फ्रेम का। भाई Velocity आप पहले फ्रेम की ले रहे हो, उसको टाइम के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हो तो Acceleration मिलेगा ना। तो इसको हम लिख दें ए एस, ठीक, ये सब वेक्टर क्वांटिटी है, सब में वेक्टर चढ़ा दीजिएगा, इज इक्वल टू ये क्या है, ये दूसरे फ्रेम की Velocity है, तो ये हो जाएगा आपका ए एस डैश। यहाँ पे आइए, ओमेगा क्या है, ओमेगा एक, अ, Velocity है जिससे कि सेकंड फ्रेम घूम रहा है, क्या वो चेंज हो रहा है, तो ओमेगा इज कांस्टेंट, तो उसका डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, जीरो। भाई जो चीज़ कांस्टेंट होती है उसका क्या होता है, जीरो, तो ये तो वैल्यू हो गई जीरो। प्लस यहाँ पे आइए, ये ओमेगा क्रॉस ये D R by D T क्या है, Velocity है, किसकी Velocity है, जिस फ्रेम में आप देख रहे हो सेकंड फ्रेम है ना, तो इसको क्या लिखेंगे, V S dash plus omega cross V S dash already यहाँ लिख रहे हो, प्लस इसको लिखा रहे हो omega cross omega cross R, ठीक है। तो ये वैल्यू जीरो हो गई, आप यहाँ लिख देंगे S D omega by D T zero है, और क्यों जीरो है ये बताया जा चुका है आपको। अब इसको ज़रा थोड़ा सा कैलकुलेट कर लो, A S is equal to A dash S plus ये दो टू टाइम्स आ गया ना, two omega cross V S dash और plus omega cross omega cross R. इसको डालिए क्वेश्चन नंबर जो भी आगे हो सेवन।
तो this is the transformation of acceleration, this is the transformation, transformation of acceleration. अब आप कहेंगे ये तो ठीक है, ये एक्सेलरेशन फर्स्ट फ्रेम का है, ये सेकंड फ्रेम का, ये क्या है? तो एक्स्ट्रा यहाँ पर आ गया है, क्या लफड़ा, ये क्या चीज लिखी हुई है? देखो यहाँ पर हियर जो ए एस है वो तो एक्सेलरेशन ऑफ फर्स्ट फ्रेम है, मालूम है, दिख रहा है आपको। ये आपका सेकंड फ्रेम है, ये भी मालूम है। इसको ज़रा समझाइए, ये जो two omega cross V S dash है, पहली बात है क्वांटिटी क्या है, ये क्वांटिटी क्या देती है? ये क्वांटिटी आपको एक्सेलरेशन देती है। हैं, ये कौन सा फॉर्मूला हो गया? देखो कैसे, अभी आप पढ़ चुके हैं v बराबर आर ओमेगा होता है, ये Velocity है ना, ये है लीनियर Velocity, ये है एंगुलर Velocity. अगर इसको टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो तो d v by d t is equal to omega constant है और d r by d t, और d r by d t v है आपका, तो ओमेगा इंटू we आपको क्या दे रहा है? Acceleration दे रहा है ना, तो ये भी एक प्रकार का Acceleration है। अभी क्या कौन सा Acceleration उसके बारे में बाद में बात करेंगे। यहाँ पे आ जाओ, omega cross omega cross r भी Acceleration है। कैसे? देखिए ओमेगा ये लिखा है, ओमेगा क्रॉस आर क्या होता है? वी होता है ना, और अभी ओमेगा इंटू we को बता चुके हैं Acceleration होता है, तो ये भी Acceleration है। दोनों हैं कैसे? इसको कहते हैं Coriolis acceleration, C O R I O L I S, C O R I O L I S. ये कोरियोलिस है और ये सेंट्रीफ्यूगल है, सेंट्रीफ्यूगल Acceleration, ये कोरियोलिस Acceleration होता है, ठीक है। अब क्या होता है अभी हम बात करते हैं, नोट करिए, डिटेल में बाद में पढ़ाया जाएगा, समझा भी दिया जाएगा। और ए एस क्या है? Acceleration in frame S, in frame S. और ए एस डैश क्या है? Acceleration in frame S dash. तो ये आपका transformation of Acceleration हो गया, एक फ्रेम का दूसरे फ्रेम के रेस्पेक्ट में क्या रिलेशन आएगा। अब जरा समझने की कोशिश करिए, सावधान। देखिए ऐसा ये सब लफड़ा है क्या। आप कहाँ बैठे हुए हैं? सेकंड फ्रेम में। आप कहाँ बैठे हुए हैं? सेकंड फ्रेम में। सेकंड फ्रेम घूम रहा है, ऐसे राउंड राउंड घूम रहा है, तो आपके पास एक Acceleration काम करेगा, वो क्या है? ए डैश एस। अब जरा इस, इस वैल्यू के बारे में बात करते हैं। आप सेकंड फ्रेम में बैठे हो, एक मैरी गो राउंड होता ना ऐसे, उसमें आप बैठे हुए हैं, ठीक है, और अब वो घूम रहा है, हम बाहर से आपको देख रहे हैं, मतलब उस पर हम नहीं बैठे हुए हैं, कहीं और खड़े हुए हैं। हमें क्या लगेगा कि आप सर्कुलर पाथ में घूम रहे हैं, यानी आप पे एक फोर्स काम कर रहा है, और सर्कुलर पाथ में घूमते हुए बॉडी पे फोर्स किधर काम करता है? सेंटर की तरफ। यानी हमें लगेगा सेंटर तरफ आप पे फोर्स काम कर रहा है, तभी आप सर्कुलर पाथ पे घूम रहे हैं। आपको क्या लगेगा वहाँ बैठ के? आपको लगेगा हम बाहर गिरे जा रहे हैं। तो गोल गोल घूमेगा तो आपको क्या लगेगा?
ऐसा लग रहा है ना कि आप बाहर गिरे जा रहे हैं, यानी आप पे फोर्स किधर काम कर रहा है, आप एक्सपीरियंस कर रहे हैं बाहर की तरफ फोर्स, हम लग रहा है कोई हमको बाहर फेंके दे रहा है। हम क्या एक्सपीरियंस कर रहे हैं कि आप सर्कुलर पाथ में घूम रहे हैं, इसका मतलब आपका, आपके ऊपर सेंटर पर एक फोर्स काम कर रहा है जो कि एक्चुअली में काम कर रहा है, ठीक है। लेकिन आपको क्या लग रहा है कि हम बाहर गिरे जा रहे हैं, तो आप पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काम कर रहा है। अब फोर्स मास इंटू Acceleration होता है, तो उसी Acceleration को क्या कहा गया, सेंट्रीफ्यूगल Acceleration. ये आपके पे काम कर रहा है, समझ में आई बात। तो यानी कि घूमते हुए ये वाला Acceleration तो है ही है आपके ऊपर, यानी एक और Acceleration आपके ऊपर काम कर रहा है सेंट्रीफ्यूगल। समझ में आ गई बात। अब जरा ये कोरियोलिस Acceleration क्या होता है, सावधान, मेरी गो राउंड है, ठीक है, इसको प्रैक्टिकल कर सकते हैं। उसमें दो लोग बैठे, आप उधर बैठ जाइए, हम इधर बैठ जाएँ, और उसको रोक दीजिए, घुमाइए नहीं, और एक बॉल लीजिए, आप हमको पकड़ाइए, हम आपको पकड़ाएँगे, तो आराम से बॉल ट्रांसफर हो जाएगी, और उसको घुमा दीजिए, और घुमा के बाद हम आपके ऊपर बॉल फेंकेंगे, बॉल अपने आप ऐसे टर्न हो जाएगी, बाहर बाहर भाग जाएगी, ठीक है। ये अपने आप होता है, नेचर में अपने आप होता है, किसी रोटेटिंग फ्रेम में अपने आप इस प्रकार का Acceleration काम करता है, इसी को कहा जाता है कोरियोलिस Acceleration. जैसे अगर पृथ्वी घूम रही है, पृथ्वी घूम रही है, उसके ऊपर जो भी बॉडी सब घूम रही है, हम एक बॉल को ऐसे फेंकें तो नियमतः बॉल नीचे ऐसे गिरनी चाहिए, जबकि गिरती है, लेकिन ऐसे नहीं गिरती है, बॉल हमेशा ऐसे जाके घूमेगी, मतलब घूमती हुई पृथ्वी से दूर की तरफ घूमेगी। कैसे? अगर ये पहाड़ी ऐसे होती ऐसे, ठीक है, और यहाँ से बॉल फेंकते तो नियमतः बॉल ऐसे यहाँ लड़ जानी चाहिए, लेकिन बॉल ऐसे घूमेगी, बॉल ऐसे जाती है। आप मेरी गो राउंड में एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, कभी आपको अगर मौका मिले, ठीक है, तो बैठ जाइएगा दो लोग और एक एक बॉल पकड़ाइएगा, और बाद में एक को घुमाइए तेज़ी से और फिर बॉल पकड़ाइएगा।
ये बहुत बाहर निकल।
हवा की वजह से नहीं जा रही है, वो Acceleration की वजह से भागती है। आपके हाथ से छूट गई ना बॉल। अब जरा समझिएगा, आप, हम बाहर बैठे हुए थे, आप घूम रहे थे, हमने आप पे कोई फोर्स एक्सपीरियंस किया, वो सेंट्रीफ्यूगल था ना, आप बैठे हुए थे और बैठने के बाद आपको क्या लग रहा था कि आपको कोई बाहर की ओर फेंक रहा है, यानी आपके पास कौन सा फोर्स काम कर रहा है, सेंट्रीफ्यूगल। जब हमने बॉल को फेंक दिया आपकी तरफ, यानी बॉल उस मेरी गो राउंड से दूर हट गई ना, तो नियमता वो तो बाहर हो गई ना, तो उस पर कोई भी फोर्स नहीं लगना चाहिए, लेकिन वो अपने आप बाहर भग जाती है। तो ये जो फोर्स होता है उसी को कोरियोलिस फोर्स कहते हैं, और चूँकि Acceleration है वहाँ पर तो उसको कोरियोलिस, भाई इसी को एम से मल्टीप्लाई कर दो, जितने भी Acceleration है सब क्या बन जाएँगे, फोर्स बन जाएँगे। तो ये आपका, अच्छा अगर इसका इन्वर्स ट्रांसफॉर्मेशन करें, यानी इन्वर्स बोले तो अगर हम इसकी वैल्यू निकालें तो इसको सब इधर शिफ्ट कर दो, तो ये इन्वर्स हो जाएगा। तो समझ में आ गई बात। तो ये घटना है कि जब कोई फ्रेम ऑफ रेफरेंस एक फिक्स है और दूसरा पहली के रेस्पेक्ट में कांस्टेंट एंगुलर Velocity से घूम रहा है ओरिजिन के रेस्पेक्ट में। पहले वाले केस में क्या था, किसी एक एक्सिस के रेस्पेक्ट में घूम रहा था, तो प्रूफ हमने कराया था जेड एक्सिस के, लेकिन उसका हमने ट्रांसफॉर्मेशन वाई और एक्स दोनों के लिए दे दिया था, ठीक है। नोट करिए इसको।